बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे theory of optimization. इसका Lecture 5 है। इसका जो पहला टॉपिक है वो है Concavity. पहला हमारा जो डेफिनेशन है वो है Concave up. लिखा हुआ the graph of a differential function y is equal to f of x is concave up on an open interval I if f dash is increasing function. देखें, जब आपने इंक्रीजिंग फंक्शन की डेफिनेशन पढ़ी थी, आपने लिखा था f is increasing function, f is increasing function if f dash of x greater than zero. आज हम क्या लिख रहे हैं कि if f dash f dash is increasing function. इसका मतलब है कि अगर मैं इसको, आप इसको एफ कंसीडर कर लें, सो सपोज कैपिटल एफ ले लें, ये इसका मतलब है अगर मैं स्मॉल एफ डैश को कैपिटल एफ के बराबर रख लूँ, इसका मतलब है कि एफ डैश ग्रेटर देन क्या होना चाहिए, ज़ीरो। या दूसरे लफ्ज़ों में एफ डैश ने अगर इंक्रीजिंग साबित होना है, इसका मतलब एफ डैश का डेरिवेटिव क्या हो, ग्रेटर देन ज़ीरो। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, f double dash greater than zero. ये आगे हम पढ़ेंगे कि जिसमें जो डबल डेरिवेटिव टेस्ट है वो यही होता है कि Concave up यानी कर्व उस वक्त Concave up करती है जब उसका सेकंड डेरिवेटिव क्या हो, पॉजिटिव। Concave Down है कि अगर आपके पास जो फर्स्ट डेरिवेटिव है वो डिक्रीज़ करे। आपने डेफिनेशन पढ़ी थी डिक्रीजिंग फंक्शन की, f is decreasing function if first derivative less than zero, यानी कि उस कोई फंक्शन उस वक्त डिक्रीज़ करेगा जब उसका फर्स्ट डेरिवेटिव क्या होगा, नेगेटिव। अब हम देखें हमारे पास क्या एफ डैश ए डिक्रीजिंग, इसका मतलब है कि एफ डैश का डेरिवेटिव क्या होना चाहिए, लेस देन ज़ीरो। अगर हम इसको डबल लिख दें तो इसका मतलब है कि हमारे पास जो सेकंड डेरिवेटिव है वो क्या होना चाहिए, लेस देन ज़ीरो। ये मैंने देखिए, मैंने ग्राफ में शो करवाया है। ये कर्व देखें Concave up हो रही है, इसको हम कहते हैं Concave up. और ये यहाँ ये कर्व क्या है, डाउन हो रही है, इसको हम कहते हैं Concave Down. ये एक इकट्ठा ग्राफ ही ड्रा किया गया है Concave up और Concave Down. तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो हमारे पास है एफ डैश इंक्रीज़ कर रहा है, यहाँ जो एफ डैश है वो डिक्रीज़ कर रहा है। नेक्स्ट हमारे पास है सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट। तो देखिए Concave up कर्व कब करती है, जब उसका सेकंड डेरिवेटिव क्या हो, पॉजिटिव। किस इंटरवल में, आई में। आई का मतलब है यहाँ हम कोई भी अब आपके पास इंटरवल होगा ए और बी, अगर तो आपके पास सेकंड डेरिवेटिव पॉजिटिव होगा तो जो आपके पास कर्व होगी वो Concave up करेगी। अगर आपके पास सेकंड डेरिवेटिव नेगेटिव है तो जो कर्व होगी वो हमेशा Concave Down करेगी। Find interval of concave up and concave down. आपके पास एक कर्व गिवन है, आप इसका इंटरवल फाइंड करेंगे जब ये कर्व Concave up करेगी और Concave Down. आपको पता है कि कोई कर्व Concave up उस वक्त करती है जब उसका सेकंड डेरिवेटिव पॉजिटिव हो, और Concave Down उस वक्त करती है जब उसका सेकंड डेरिवेटिव क्या हो, नेगेटिव। मैंने इसका फर्स्ट डेरिवेटिव ले लिया, क्या आ गया थ्री एक्स के, इसका अगेन डेरिवेटिव लें क्या आ गया six x. For concave down, आपको पता है जब कोई कर्व कनकेव का डाउन करती है तो उसका सेकंड डेरिवेटिव क्या होता है, नेगेटिव। ये हमारे पास सेकंड है, इसको पुट करें लेस देन जीरो, एक्स जीरो के अगेंस्ट खत्म, x less than zero. X less than zero का क्या मतलब होता है, नेगेटिव वैल्यू। तो नेगेटिव वैल्यू क्या होती है, माइनस इन्फिनिटी से जीरो। इसका मतलब है ये कर्व उस वक्त, ये कर्व Concave Down करेगी माइनस इन्फिनिटी से लेकर जीरो तक। आप फॉर Concave up, कन आपको पता है कि कर्व कब Concave up करती है, जब उसका सेकंड डेरिवेटिव क्या हो, पॉजिटिव। हमारे पास ये सेकंड डेरिवेटिव है six x greater than zero.
सिक्स और जीरो के अगेंस्ट ख़त्म। X greater than zero, x greater than zero का मतलब होता है पॉजिटिव वैल्यू, तो पॉजिटिव वैल्यू होते हैं जीरो से इन्फिनिटी। इसका मतलब ये कर्व कब Concave up करेगी, जब आपके पास वैल्यू पॉजिटिव हो, यानी जीरो से लेकर इन्फिनिटी तक हो। और Concave Down कब करेगी, जब नेगेटिव वैल्यू हो, यानी माइनस इन्फिनिटी से लेकर जीरो तक। इसी तरह हमारे पास पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है। आपके पास जो कर्व गिवन होगी y is equal to f of x, हम उसका फर्स्ट डेरिवेटिव लेंगे एफ डैश ऑफ एक्स, फिर हम उसका सेकंड डेरिवेटिव लेंगे, सेकंड डेरिवेटिव हम पुट करेंगे ज़ीरो के बराबर। यहाँ से हमारे पास जो पॉइंट होगा वो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन उस वक्त कहलाएगा जब आप x की value less than c put करेंगे तो आपके पास जो है सेकंड डेरिवेटिव वो नेगेटिव हो। जब x आप ग्रेटर देन सी पुट करेंगे तो आपके पास एफ ऑफ सी क्या हो, पॉजिटिव हो, यानी उसके अल्टरनेटिंग साइन हो, यानी वो अपने साइन को चेंज करे। तो उस जो जो हमारे पास पॉइंट आएगा उसको हम कहेंगे पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। लिखा हुआ है a point where the graph of a function has tangent line and where the concavity changes is the point of inflection. यानी वो पॉइंट सी पे जो कर्व है उसका सेकंड डेरिवेटिव वो अपने साइन को क्या करे, चेंज करे। Find the point of inflection of the curve. ये हमारे पास कर्व गिवन है, मैंने उसका फर्स्ट डेरिवेटिव लिया, फिर हमने उसका सेकंड डेरिवेटिव लिया, उसका एलसीएम लिया। अब आपको पता है कि for point of inflection second derivative क्या होगा, जीरो। मैंने उसके जीरो के बराबर पुट किया, वहाँ से हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या आई, सिक्स। तो डेफिनेशन के मुताबिक क्या है कि अगर एक्स अगर एक्स लेस देन सी होगा तो उसका सेकंड डेरिवेटिव नेगेटिव होना चाहिए, अगर एक्स ग्रेटर देन जीरो होगा तो उसका जो सेकंड डेरिवेटिव पॉजिटिव होना चाहिए। हमारे पास यहाँ एक्स की वैल्यू क्या है, सिक्स है। तो अब मैं अगर एक्स की value less than six put करूँ, यानी सिक्स से छोटा नंबर पुट करें, सिक्स से छोटा नंबर आप फाइव पुट करें फॉर एग्जाम्पल, सेकंड डेरिवेटिव ये है, आप यहाँ फाइव पुट करें, फाइव माइनस सिक्स तो आंसर क्या आएगा, नेगेटिव। आगे क्या है, एक्स ग्रेटर देन सिक्स, अगर आप सिक्स से बड़ी वैल्यू पुट करें, फॉर एग्जाम्पल सेवन पुट कर लें, एट पुट कर लें, नाइन पुट कर लें, देखें सेवन माइनस सिक्स भी पॉजिटिव, एट माइनस सिक्स भी पॉजिटिव, नाइन माइनस सिक्स भी पॉजिटिव, उस पर आंसर क्या होगा, पॉजिटिव। देखें लेस पे इसका आंसर नेगेटिव है, ग्रेटर पे इसका आंसर क्या है, पॉजिटिव है, यानी इसने अपने साइन को क्या किया है, चेंज किया है। तो इसका मतलब ये हमारे पास क्या है, Concavity है। अब हम क्या करेंगे, एक्स हमारे पास क्या है, सिक्स, जो एक्स की वैल्यू सिक्स है ये कहाँ पुट करेंगे, फंक्शन में। तो वहाँ फंक्शन में मैंने पुट किया तो हमारे पास जो y की वैल्यू आई वो नाइन ओवर टू आया। तो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन क्या आएगा, सिक्स ओ टू ओवर नाइन। पहले बेटा पॉइंट में x की वैल्यू लिखी जाती है, बाद में y की वैल्यू लिखी जाती है। इसकी एक दो और अहम एग्जाम्पल्स हैं, जैसे हमारे पास है the curve y equal x four has no points of inflection at x is equal to zero. The curve, हमारे पास कर्व क्या है, y equal to x four, इसका हमने फर्स्ट डेरिवेटिव लिया तो क्या आ गया, फोर एक्स क्यूब। फिर हमने सेकंड डेरिवेटिव लिया, अब आप देखें जो इसका सेकंड डेरिवेटिव है y double dash twelve x square. देखें अगर आप x को x को नेगेटिव वैल्यू भी दें, यानी x को वैल्यू माइनस वन पुट करें, माइनस टू पुट करें, थ्री माइनस थ्री पुट करें, तो स्केयर की वजह से ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। इसका मतलब है नेगेटिव वैल्यू पे भी सेकंड डेरिवेटिव पॉजिटिव होगा, अगर आप इसकी वैल्यू पॉजिटिव पुट करें तो देखें पॉजिटिव तो वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आती है, स्केयर भी है फिर भी आंसर पॉजिटिव आएगा। जब आपने नेगेटिव वैल्यू पुट की तो फिर भी सेकंड डेरिवेटिव पॉजिटिव, जब आपने एक्स की वैल्यू पॉजिटिव की पुट की तो फिर भी सेकंड डेरिवेटिव पॉजिटिव। इसका मतलब है कि इसने साइन को चेंज नहीं किया, तो इसका मतलब कि जो जीरो है वो कभी भी पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन नहीं हो सकता। मैंने लिखा हुआ है जब मैंने एक्स की वैल्यू पॉजिटिव पुट की तो सेकंड डेरिवेटिव पॉजिटिव, जब मैंने एक्स की वैल्यू नेगेटिव पुट की फिर भी सेकंड डेरिवेटिव पॉजिटिव। इसका मतलब है कि साइन में चेंज नहीं है, इसका मतलब ये जीरो इसका पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन नहीं है। और इसकी एक अहम एग्जाम्पल है वाई इक्वल एक्स की पावर वन बाई थ्री, हमने इसका फर्स्ट डेरिवेटिव लिया, फिर हमने इसका सेकंड डेरिवेटिव लिया। देखें अगर आप सेकंड डेरिवेटिव को जीरो के ऊपर पुट, पुट करेंगे तो देखें एक्स क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, एक्स, एक्स इसमें से ख़त्म हो जाएगा। इसका मतलब है कि जो फर्स्ट डेरिवेटिव है और जो सेकंड डेरिवेटिव है ये पॉइंट ज़ीरो पे क्या होगा, ये पॉइंट ज़ीरो पॉइंट पे डेरिवेटिव क्या होंगे हमारे पास, अनडिफाइंड हो जाएंगे। मैंने लिखा हुआ है y dash y double dash fail to exist at x is equal to zero. जब आप एक्स की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो वाई डैश और वाई डबल डैश दोनों क्या हो जाएंगे, अनडिफाइंड हो जाएंगे। The curve y is equal x की power one by three has point of inflection at origin because, जब बड़ा देखें आप एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो पुट करेंगे तो सेकंड डेरिवेटिव नेगेटिव आएगा, जब आप इसकी वैल्यू लेस देन जीरो पुट करेंगे तो सेकंड डेरिवेटिव पॉजिटिव आएगा। ये हमारे पास था पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन का अहम टॉपिक।